नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। कन्याकुमारी से संबंधित पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कन्याकुमारी तमिलनाडु प्रांत के सुदूर दक्षिण तट पर बसा एक शहर है। यह हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर का संगम स्थल है, जहां भिन्न सागर अपने विभिन्न रंगों से मनोरम जटा बिखेरते हैं। भारत के सबसे दक्षिण छोर पर बसा कन्याकुमारी वर्षों से कला, संस्कृति, सभ्यता का प्रतीक रहा है। भारत के पर्यटक स्थल के रूप में भी इस स्थान का अपना ही महत्व है। दूर दूर तक फैले समुद्र के विशाल लहरों के बीच यहाँ का सूर्योदय और सूर्यास्त का नज़ारा बेहद आकर्षक लगता है। समुद्र बीच पर फैले रंग बिरंगे रेत इसकी सुंदरता में चार चांद लगा देती है। कन्याकुमारी दक्षिण भारत के महान शासक चोल चेल पांडे के अधीन रहा है। यहाँ के स्मारकों पर इन शासकों की छाप स्पष्ट दिखाई देती है। इस जगह का नाम कन्याकुमारी पड़ने के पीछे एक पौराणिक कथा प्रचलित है। कहा जाता है कि भगवान शिव ने असुर बानासुरन को वरदान दिया था कि कुंवारी कन्या के अलावा किसी के हाथ आप उसका वध नहीं होगा। प्राचीन काल में भारत पर शासन करने वाले राजा भरत को आठ पुत्री और एक पुत्र था। भरत ने अपना साम्राज्य को नौ बराबर हिस्सों में बांटकर संतानों को दे दिया। दक्षिण भारत का हिस्सा उसकी पुत्री कन्याकुमारी को मिला। कुमारी को शक्ति देवी का अवतार माना जाता था। कुमारी ने दक्षिण भारत के इस हिस्से पर कुशलतापूर्वक शासन किया। उसकी इच्छा थी कि वह शिव के से विवाह करे। इसके लिए वह उसकी पूजा करती थी। शिव विवाह के लिए राजी भी हो गए थे और विवाह की तैयारियां होने लगी थी, लेकिन नारद मुनि चाहते थे कि बानासुरन का कुमारी के हाथों वध हो जाए। इस कारण शिव और देवी कुमारी का विवाह नहीं हो पाया। इस बीच बानासुरन को जब कुमारी की सुंदरता के बारे में पता चला तो उसने कुमारी के समक्ष शादी का प्रस्ताव रखा। कुमारी ने कहा कि यदि वह उसे युद्ध में हरा देगा तो वह उससे विवाह कर लेगी। दोनों के बीच युद्ध हुआ और बानासुरन को मृत्यु की प्राप्ति हुई। कुमारी की याद में ही दक्षिण भारत के इस स्थान को कन्याकुमारी कहा जाता है। माना जाता है कि शिव और कुमारी के विवाह की तैयारी का सामना आगे चलकर रंग बिरंगी रेत में परिवर्तित हो गया। सागर के मुहाने के दाईं ओर स्थित एक छोटा सा मंदिर है जो पार्वती को समर्पित है। मंदिर तीनों समुद्रों के संगम स्थल पर बना हुआ है। यहाँ सागर की लहरें की आवाज़ स्वर्ण के संगीत की भांति सुनाई देती है। भक्तगण मंदिर में प्रवेश करने से पहले त्रिवेणी संगम में डुबकी लगाते हैं, जो मंदिर के बाईं ओर 500 मीटर की दूरी पर है। मंदिर का पूर्व प्रवेश द्वार को हमेशा बंद करके रखा जाता है, क्योंकि मंदिर में स्थापित देवी के आभूषण की रोशनी से समुद्री जहाज इसे लाइट हाउस समझने की भूल कर बैठते हैं और जहाज को किनारे करने के चक्कर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं।
गांधी स्मारक राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित है। यहीं पर महात्मा गांधी की चिता की राख रखी हुई है। इस स्मारक की स्थापना 1956 में हुई थी। महात्मा गांधी 1937 में यहाँ आए थे। उनकी मृत्यु के बाद 1948 में कन्याकुमारी में ही उनकी अस्थियाँ विसर्जित की गई थी। स्मारक को इस प्रकार डिजाइन किया गया है कि महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर सूरज की प्रथम किरणें उस स्थान पर पड़ती है जहां महात्मा गांधी की राख रखी हुई है। तिरुक्कुरल की रचना करने वाले अमर तमिल कवि तिरुवल्लुवर की यह प्रतिमा पर्यटकों को बहुत लुभाती है। 38 फीट ऊंचे आधार पर बनी यह प्रतिमा 95 फीट की है। इस प्रतिमा की कुल ऊंचाई 133 फीट है और इसका वजन 2000 टन है। इस प्रतिमा को बनाने में कुल बारह पत्थर के टुकड़े का उपयोग किया गया था। समुद्र में बने इस स्थान पर बड़ी संख्या में पर्यटक आते हैं। इस पवित्र स्थान को विवेकानंद रॉक मेमोरियल कमेटी ने 1970 में स्वामी विवेकानंद के प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए बनाया था। इसे विवेकानंद मेमोरियल कहते हैं। इसी स्थान पर स्वामी विवेकानंद ने गहन ध्यान लगाया था। इस स्थान को श्री पद पराई के नाम से भी जाना जाता है। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार इस स्थान पर कन्याकुमारी ने भी तपस्या की थी। कहा जाता है कि यहाँ कुमारी देवी के पैरों के निशान मुद्रित है। यह स्मारक विश्व प्रसिद्ध है। सुचिंद्रम एक छोटा सा गांव जो कन्याकुमारी से लगभग 12 किलोमीटर दूर स्थित है। यहाँ का थानुमलायन मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है। मंदिर में स्थापित हनुमान जी की छः मीटर की ऊंची मूर्ति काफ़ी आकर्षक है। मंदिर के मुख्य गर्भगृह में ब्रह्मा, विष्णु और महेश जो कि इस ब्रह्मांड के रचयिता समझे जाते हैं, उनकी मूर्ति भी स्थापित है। यहाँ नौवीं शताब्दी से प्राचीन अभिलेख भी पाए जाते हैं। कन्याकुमारी में घूमने की जगह विवेकानंद शिला, विवेकानंद की मूर्ति एवं विवेकानंद मठ है। कन्याकुमारी से 20 किलोमीटर दूर नगरकोल का नागराज मंदिर नागदेव को समर्पित है। यहाँ भगवान विष्णु और शिव के दो अन्य मंदिर भी हैं। मंदिर का मुख्य द्वार चीन की बुद्ध विहार की कारीगरी को याद दिलाता है। पद्मनाभपुरम महल की विशाल हवेलियाँ श्रावणकोर के राजा द्वारा बनाया गया है। ये हवेलियाँ अपनी सुंदरता और भव्यता के लिए जानी जाती है। कन्याकुमारी से इसकी दूरी 45 किलोमीटर है। यह महल केरल सरकार के पुरातत्व विभाग के अधीन है। कोर्टालम झरना एक सौ सड़सठ किलोमीटर ऊंची है। इस झरने के जल को औषधि गुणों से युक्त माना जाता है। यह कन्याकुमारी से एक सौ सैंतीस किलोमीटर दूर पर स्थित है। तिरुचेंदूर पचासी किलोमीटर दूर स्थित तिरुचेंदूर के खूबसूरत मंदिर भगवान सुब्रमण्यम को समर्पित है। बंगाल की खाड़ी के तट पर स्थित इस मंदिर को भगवान सुब्रमण्यम के छह निवासों में से एक माना जाता है। कन्याकुमारी से चौंतीस किलोमीटर दूर उदयगिरी किला राजा मर्तट वर्मा द्वारा सत्रह सौ उनतीस से सत्रह सौ अंठावन ईस्वी के दौरान बनाया गया था। इसी किले में राजा के विश्वसनीय यूरोपियन दोस्त जनरल डी लिनोय की समाधि भी है। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और इस तरह के वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।